हेलो दोस्तों, welcome to study universe, Madhya Pradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज है 10 जून 2019 और ये हमारी 171वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखनी है। दोस्तों, अगर आपको एमपी जीके और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। और दोस्तों आपको बता दें, जैसे जैसे एग्जाम नजदीक आ रहे हैं वैसे हम एमपी जीके के क्वेश्चन इस डेली करंट अफेयर के वीडियो में बढ़ाते जाएंगे। साथ ही दोस्तों हम एक और नई सीरीज लॉन्च कर रहे हैं जिसमें एमपी जीके कुछ इंपोर्टेंट क्वेश्चन लिए जाएंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पर। हाल ही में किसे सागर संभाग का कमिश्नर बनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है आनंद कुमार शर्मा। हाल ही में आनंद कुमार शर्मा को सागर संभाग का नया कमिश्नर बनाया गया है। दोस्तों एक हफ्ते के अंदर 18 आईएएस जो ऑफिसर हैं उनके तबादले मध्य प्रदेश में किए गए हैं। इनमें से एक नाम है आनंद कुमार शर्मा का, जिन्हें हाल ही में सागर संभाग का कमिश्नर बनाया गया है। दोस्तों ये अजा कल्याण के आयुक्त थे। स्क्रीन पर आपको कुछ और नाम दिख रहे होंगे, इनके बारे में भी बता दें तो दोस्तों अशोक साहे को हाल ही में पीएस बनाया गया है श्रम मंत्रालय में। शोभित जैन को इन्हें हाल ही में सचिव बनाया गया है एचआरसी में। और जेके जैन इन्हें हाल ही में सदस्य बनाया गया है राजस्व मंडल में। तो आपको इतना इसके बारे में याद रखना है। दोस्तों बात करते हैं सागर संभाग की, तो इसमें जो जिले हैं उनके नाम आपको बता दें तो छतरपुर, टीकमगढ़, सागर, दमोह, पन्ना और निवाड़ी, ये छह जिले सागर संभाग के अंतर्गत आते हैं। और हाल ही में नया जिला बना है निवाड़ी, जो भी सागर संभाग के अंतर्गत आने लगा है। क्वेश्चन नंबर सेकंड, हाल ही में किसे मध्य प्रदेश पाठ्य पुस्तक निगम का हेड बनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है राजेश जैन को। हाल ही में राजेश जैन को मध्य प्रदेश पाठ्य पुस्तक निगम का हेड बनाया गया है। दोस्तों ये भोपाल में अपर आयुक्त थे, लेकिन हाल ही में तबादले हुए हैं जिसमें इन्हें पाठ्य पुस्तक निगम का एमडी बनाया गया है। स्क्रीन पर कुछ और नाम आपको दिख रहे होंगे, ये तबादलों में इनके नाम हैं। संजीव सिंह को हाल ही में संचालक प्रशासन अकेडमी का बनाया गया है। अनिल सेंचुरी को इन्हें हाल ही में मासिम का सचिव बनाया गया है। और सुदामा पी खाड़े को इन्हें हाल ही में जीएम बनाया गया है आरडीसी का। तो इतना आपको इन तबादलों के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे Madhya Pradesh पूर्व क्षेत्र विद्युत बिजली कंपनी का प्रबंधक संचालक बनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है पी किरण गोपाल। हाल ही में पी किरण गोपाल को Madhya Pradesh पूर्व क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी का हेड बनाया गया है। दोस्तों आपको बता दें, इन्हें नंद कुमारम की जगह इस बिजली कंपनी यानी पूर्व क्षेत्र बिजली कंपनी का एमडी या प्रबंध संचालक बनाया गया है पी किरण गोपाल को। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश का पहला डायनासोर जीवाश्म पार्क किस राज्य में खोला जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है गुजरात। गुजरात राज्य में देश का पहला डायनासोर जीवाश्म पार्क खोला जाएगा। दोस्तों 128 एकड़ में यह पार्क बनाया जाएगा। 10 आधुनिक गैलरी भी बनाई जाएंगी। दोस्तों वहीं विशेषज्ञों का दावा है कि रयोली गांव में डायनासोर की सात प्रजातियां रहा करती थी। तो दोस्तों अब बात आई है गुजरात की, तो आपको मैप में गुजरात के बारे में बता दें। मैप में ये जगह गुजरात को दर्शाती है। गुजरात की स्थापना 1 मई 1960 में की गई थी। गवर्नर हैं ओम प्रकाश कोहली। गुजरात के मुख्यमंत्री हैं विजय रूपाणी और गुजरात की राजधानी है गांधीनगर। तो दोस्तों इतना आपको गुजरात के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में धीरूभाई नारायण भाई पटेल किस हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश बने हैं? तो इसका सही ऑप्शन है दिल्ली हाई कोर्ट। हाल ही में धीरूभाई नारायण भाई पटेल दिल्ली हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश बने हैं। दोस्तों दिल्ली हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में इन्होंने हाल ही में शपथ ली है। यहाँ के पूर्व राजेंद्र मेमन उच्च न्यायाधीश थे। अब इनके स्थान पर धीरूभाई नारायण भाई पटेल को मुख्य न्यायाधीश चुना गया है दिल्ली हाई कोर्ट का। दोस्तों आपको बता दें, जस्टिस पटेल यानी धीरूभाई नारायण भाई पटेल 28 जुलाई उन्नीस सौ चौरासी में अधिवक्ता के रूप में एनरोल हुए थे। वे गुजरात उच्च न्यायालय में भी कार्य कर रह चुके हैं। दोस्तों इसके बाद इनका स्थानांतरण झारखंड उच्च न्यायालय में किया गया था, जहां इन्होंने 3 फरवरी 2009 को शपथ ली थी। इसके बाद अब इन्हें दिल्ली हाई कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश बनाया गया है राजेंद्र मेमन के स्थान पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वच्छ सर्वेक्षण लीग 2020 को किस मंत्रालय ने लॉन्च किया है? तो इसका सही ऑप्शन है आवास व शहरी मामले मंत्रालय। हाल ही में आवास व शहरी मामले मंत्रालय ने स्वच्छ सर्वेक्षण लीग 2020 लॉन्च किया है।
दोस्तों, यह सर्वेक्षण शहरों और कस्बों की स्वच्छता के आकलन के लिए त्रैमासिक मूल्यांकन होगा। इसे स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के साथ एकीकृत किया जाएगा। स्वच्छता सर्वेक्षण के पांचवें वार्षिक सर्वेक्षण का संचालन जनवरी फरवरी 2020 के दौरान किया जाएगा। दोस्तों, आपको एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट बता दें, स्वच्छ भारत अभियान का जो शुरुआत की गई थी वह महात्मा गांधी के जन्म दिवस 2 अक्टूबर 2014 में की गई थी। तो इसे इतना आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तिहत्तरवें संविधान संशोधन का अभिपालन करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो इसका सही ऑप्शन है madhya pradesh. madhya pradesh तिहत्तरवें संविधान संशोधन का अभिपालन करने वाला देश का पहला राज्य है। दोस्तों, अब ये तिहत्तरवां संविधान संशोधन क्या था आपको इसके बारे में बता दें तो भारत के संविधान में एक और संशोधन किया गया था उन्नीस सौ तिरानवे में, जो तिहत्तरवां संशोधन था। दोस्तों, इस संशोधन के अनुसार राज्यों को नीति निदेशक सिद्धांतों में से एक यह भी कहा गया कि राज्यों को ग्राम पंचायतों का गठन करना अनिवार्य कर दिया गया और इसका अभिपालन madhya pradesh में पहली बार किया गया था। दोस्तों, अब बात आई है madhya pradesh की, तो आपको मैप में madhya pradesh के बारे में बता दें। मैप में ये जगह madhya pradesh को दर्शाती है। madhya pradesh की स्थापना 1 नवंबर 1956 में की गई थी। गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। madhya pradesh के मुख्यमंत्री हैं कमलनाथ और राजधानी है भोपाल। तो इतना आपको madhya pradesh के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस जिले की सीमा उत्तर प्रदेश को स्पर्श नहीं करती है? तो इसका सही ऑप्शन है श्योपुर। श्योपुर जिले की सीमा उत्तर प्रदेश को स्पर्श नहीं करती है। बाकी दोस्तों, सागर की सीमा उत्तर प्रदेश से लगती है, दतिया जिले की सीमा भी उत्तर प्रदेश को स्पर्श करती है और जो नया जिला बना है निवाड़ी, इसकी सीमा भी उत्तर प्रदेश से स्पर्श करती है। दोस्तों, ये एग्जाम में पूछा जाने वाला सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। दोस्तों, 2014 की पुलिस एग्जाम में यह क्वेश्चन पूछा गया था। दोस्तों, अब बात आई है श्योपुर जिले की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट श्योपुर जिले के बारे में बता दें। दोस्तों, चंबल संभाग का एक जिला है श्योपुर। मुरैना जिले से उन्नीस सौ अंठानवे यानी 1998 में विभाजित करके श्योपुर जिला बनाया गया था। चंबल नदी के तट पर स्थित है। दोस्तों, श्योपुर जिले में काकता जलाशय भी स्थित है। काष्ठ कला के लिए श्योपुर जिला सबसे ज्यादा प्रसिद्ध है। तो इतना आपको श्योपुर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Madhya Pradesh के किस जिले में रावण की पूजा की जाती है? जिसका सही ऑप्शन है शाजापुर। Madhya Pradesh के शाजापुर जिले में रावण की पूजा की जाती है। दोस्तों, अब बात आई है शाजापुर जिले की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट शाजापुर जिले के बारे में बता दें। दोस्तों, शाजापुर को पूर्व में खांडी खेड़ा के नाम से जाना जाता था। नेवज, लखुंदर, पार्वती, चिल्लर यहाँ की प्रमुख नदियां हैं। दोस्तों, राजेश्वरी मंदिर जो प्रमुख शक्तिपीठ में से एक है, यह भी शाजापुर जिले में ही स्थित है। और दोस्तों, मक्सी में प्रमुख औद्योगिक केंद्र है और चिल्लर नदी पर जिसका पुनर्निर्माण रणोजी सिंधिया द्वारा किया गया था, यह भी शाजापुर जिले में ही स्थित है। तो दोस्तों, इतना आपको शाजापुर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस आयोग का मुख्यालय भोपाल में स्थित है? तो इसका सही ऑप्शन ये चारों हैं। इन चारों आयोग का मुख्यालय भोपाल जिले में स्थित है। Madhya Pradesh पिछड़ा वर्ग आयोग, Madhya Pradesh अनुसूचित जाति आयोग, Madhya Pradesh अल्पसंख्यक आयोग और Madhya Pradesh महिला आयोग का मुख्यालय भोपाल जिले में ही स्थित है। दोस्तों, भोपाल Madhya Pradesh की राजधानी भी है, जिसके कारण बहुत से आयोग के मुख्यालय और भी आयोगों के मुख्यालय भोपाल में स्थित हैं। दोस्तों, अब बात आई है भोपाल की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट भोपाल के बारे में बता दें। दोस्तों, Madhya Pradesh को, Madhya Pradesh के भोपाल को झीलों के शहरों के नाम से भी जाना जाता है। Madhya Pradesh का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व भोपाल जिले में ही स्थित है। राष्ट्रीय विधि अकेडमी की स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे यानी 1994 में भोपाल में की गई थी। देश की सबसे बड़ी मस्जिद ताजुल मस्जिद यह भोपाल में ही स्थित है। दोस्तों, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय यह भी भोपाल में ही स्थित है। विश्व का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र भोपाल में ही लगाया गया है। और दोस्तों, प्रदेश का पहला एनर्जी पार्क भी भोपाल में ही बनाया गया है। एक और इंपोर्टेंट फैक्ट आपको भोपाल के बारे में बता दें। दोस्तों, 2 और 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी की रात को मिथाइल आइसोसाइनेट गैस का रिसाव हुआ था, जिसके कारण भोपाल में हजारों मौतें हो गई थी। तो इतना आपको भोपाल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की ओर से सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने वाले फुटबॉलर कौन है? तो इसका सही ऑप्शन है सुनील छेत्री। सुनील छेत्री भारत की ओर से सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने वाले फुटबॉलर बन गए हैं।
दोस्तों, सुनील छेत्री ने हाल ही में भारत की ओर से 108वां अंतर्राष्ट्रीय मैच खेला। इससे पहले यह रिकॉर्ड महान फुटबॉलर बाईचुंग भूटिया भूटिया के नाम था, जिन्होंने देश के लिए 107 मैच खेले थे। लेकिन सुनील छेत्री ने हाल ही में 108वां मैच खेलकर विश्व रिकॉर्ड या भारत की ओर से यह रिकॉर्ड बनाया है। दोस्तों, आपको बता दें A I F F player of the year का खिताब सुनील छेत्री को 2007 में, 2011 में, 2013 में, 2014 में और 2015 में कुल पाँच बार ये इस ए I F F का खिताब जीत चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अजीम प्रेमजी का संबंध निम्न में से किस कंपनी से था? जिसका सही ऑप्शन है विप्रो। अजीम प्रेमजी विप्रो के हेड थे। दोस्तों, हाल ही में अजीम प्रेमजी ने विप्रो से अपना इस्तीफा देने की पेशकश की है। दोस्तों, आपको बता दें, जुलाई 2019 में अजीम प्रेमजी इस पद से सेवानिवृत्त हो जाएँगे। दोस्तों, आपको विप्रो के बारे में भी बता दें तो यह भारत की बहुउद्देशीय कंपनी है और इसकी स्थापना 29 दिसंबर 1945 में मोहम्मद हाशिम प्रेमजी द्वारा की गई थी। इसका हेडक्वार्टर बेंगलुरु में स्थित है। तो इतना आपको विप्रो के बारे में याद रखना है। दोस्तों, अब बात करते हैं प्रीवियस डे के क्वेश्चन की। तो कल का क्वेश्चन था, किस मंदिर को शुद्धता का टैग भोग के लिए दिया गया है? तो उसका सही ऑप्शन था महाकालेश्वर मंदिर। उज्जैन के महाकालेश्वर मंदिर को शुद्धता के लिए भोग के लिए टैग दिया गया था। दोस्तों, अब बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की। तो आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किसे अलीराजपुर का कलेक्टर बनाया गया है? दोस्तों, इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में दें, हम आपके आंसर का इंतजार करेंगे। तो दोस्तों, आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि दोस्तों और भी लोग जुड़ सकें हमारे इस चैनल से। दोस्तों, अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम जाती है वीडियो से रिलेटेड या किसी भी टॉपिक से रिलेटेड, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। और दोस्तों, मैंने आपको रोज बताता हूं, कम से कम एक हफ्ते में एक या दो पेड़ अवश्य लगाइए जो पर्यावरण के लिए बहुत सहायता करते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।